नमस्कार दोस्तों, अगर आप फिल्मों के शौकीन हैं और ख़ासकर साउथ इंडियन मूवीज़ के शौकीन हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये चैनल आप ही लोगों के लिए है। दोस्तों, आज हम साउथ इंडियन के टॉप पाँच सस्पेंस थ्रिलर फिल्मों के बारे में बात करने वाले हैं, जिन्हें देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। और ये पांचों फिल्में मैंने देखी है दोस्तों, इसलिए मैं ये यकीन के साथ कह सकता हूँ कि ये पांचों फिल्में आपको बेहद पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर पाँच पर जो फिल्म आती है उस फिल्म का नाम है थड़म, जो 2019 में रिलीज हुआ था और IMDb पे इसकी रेटिंग है 8.2 आउट ऑफ 10 और 96% गूगल यूजर ने इसे लाइक भी किया है। इस फिल्म के स्टार कास्ट में आपको नजर आएंगे अर्जुन विजय, विद्या और स्मूर्ति वेंकट। अगर बात करें फिल्म के स्टोरी की तो इस फिल्म में एक कत्ल हो जाता है दोस्तों, और कत्ल करने वाले खूनी को पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। लेकिन फिल्म में ट्विस्ट जब आता है जब उसी के हमशक्ल का एक और कैदी आकर यह कहता है कि नहीं, ये खून मैंने किया है, और दोनों हमशक्ल खूनी ये कहने लगते हैं कि खून मैंने किया है। पुलिस के सामने एक असमंजस की स्थिति बन जाती है कि वो इस केस को कैसे सोल्व करे और असली खूनी का कैसे पता लगाए। और इस फिल्म का क्लाइमैक्स दोस्तों इतना शानदार है कि आपको बेहद पसंद आएगा और एंड में आप भौचक्के रह जाओगे कि ये क्या हुआ। इस फिल्म को आप फ्री में यूट्यूब पर देख सकते हो थड़म नाम से, जो कि सस्पेंस और थ्रिल से भरी हुई है। नंबर चार पर जो फिल्म आती है उसका नाम है अंतर्युद्ध। ये फिल्म 2018 में रिलीज हुआ था, जिसकी IMDb पे रेटिंग है 7.8। वहीं 92% गूगल यूजर ने इसे लाइक किया है। इस फिल्म में आपको बड़े-बड़े स्टार कास्ट देखने को मिलेंगे, जिसमें जिसमें काजल अग्रवाल, नित्या मेनन, ईशा रेबा और अन्य कई शामिल हैं। अगर फिल्म के स्टोरी की बात की जाए दोस्तों तो इस फिल्म में एक रेस्टोरेंट दिखाया जाता है जिसमें चार या पांच कहानियां चलती रहती हैं। शुरुआत में आपको लगेगा कि ये क्या चल रहा है, सबकी अलग-अलग कहानी चल रही होती है, लेकिन जो क्लाइमेक्स का सीन आता है दोस्तों वो आपके होश उड़ा देगा और एंड में आप ये सोचने के लिए मजबूर हो जाएंगे कि आखिरकार जो फिल्म में चल रहा था वो एक अच्छे नोट पे ख़त्म होता है। और इसका क्लाइमेक्स आपको 100% अंदर से हिला देगा। इस फिल्म को आप अंतर्युद्ध के नाम से हॉटस्टार पर देख सकते हैं ऑफिशियली, लेकिन अगर आप यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो अनऑफिशियल चैनल पे आपको ये देखने को मिल जाएगा अंतर्युद्ध के नाम से। अगर बात नंबर थ्री की करें दोस्तों तो इस फिल्म का नाम है यू टर्न, जो 2018 में रिलीज हुआ था। इस फिल्म की IMDb rating है सेवन आउट ऑफ टेन और वहीं 92% गूगल यूज़र ने इसे लाइक किया है। इस फिल्म के स्टार कास्ट में आपको नज़र आएंगे दोस्तों समंथा, भूमिका चावला और आदि पिनिसेट्टी। अगर बात स्टोरी की करें दोस्तों तो फिल्म में दिखाया जाता है कि एक हाईवे पे मर्डर हो रहे हैं और यह मर्डर निरंतर होते रहते हैं, जिस पे शक के बिना पे कई को गिरफ्तार किया जाता है, लेकिन उनमें से कोई कातिल नहीं होता। और वहीं फिल्म जैसे ही क्लाइमेक्स में पहुंचती है तो आप देख के हैरान रह जाओगे कि कौन कर रहा था और क्यों कर रहा था। ये फिल्म सस्पेंस और थ्रिल से काफ़ी भरी हुई है दोस्तों, जिसे देखकर आपको काफ़ी मज़ा आएगा। इस फिल्म को आप यूट्यूब पे हिंदी में फ्री में देख सकते हैं यू टर्न के नाम से। अब बात नंबर दो की करते हैं दोस्तों, इस फिल्म का नाम है अडाई, जो 2019 में रिलीज हुआ था। इस फिल्म की आईएमडीबी रेटिंग है 6.3 और 73% गूगल यूज़र ने इसे लाइक किया है। अगर फिल्म के स्टार कास्ट की बात की जाए दोस्तों तो अमाला पॉल, विवेक प्रसन्ना आपको मुख्य किरदार में दिखेंगे। अगर फिल्म के स्टोरी की बात की जाए दोस्तों तो फिल्म की कहानी काफ़ी रोचक, काफ़ी हटके और काफ़ी थ्रिलिंग है। फिल्म में दिखाया जाता है कि एक न्यूज़ एंकर रात को जब पार्टी करके उठती है सुबह, तो वो नेक्ड रहती है, यानी बिना कपड़ों के एक ऐसी बिल्डिंग में रहती है जिसमें ना कुछ पेपर है और ना ही कुछ भी ऐसा कपड़ा जो अपने तन को ढक सके। आखिर उसके साथ किसने ऐसा किया, ये आपको देखना पड़ेगा दोस्तों। फिल्म में काफ़ी रोचक है। इस फिल्म को आप अमेजॉन प्राइम पे देख सकते हैं दोस्तों। इस फिल्म का जो क्लाइमेक्स है दोस्तों, आपके वो होश उड़ा देगा और एक सामाजिक सीख देके जाएगा। अब बात नंबर वन फिल्म की करते हैं दोस्तों, तो इस फिल्म का नाम है रात शासन, जो 2018 में रिलीज हुआ था। आईएमडीबी पे इसकी रेटिंग है 8.5 आउट ऑफ 10। वहीं 97% गूगल यूजर ने इसे लाइक किया है। फिल्म के स्टार कास्ट की बात की जाए दोस्तों तो विष्णु विशाल और अमाला पॉल मुख्य किरदार में हैं। फिल्म के स्टोरी की बात की जाए दोस्तों तो शहर में स्कूल की बच्चियों को एक साइको मर्डर करते रहता है और काफ़ी बेरहमी से मर्डर करता है, जिसका इंचार्ज एक पुलिस को दिया जाता है और वो इस केस को किस प्रकार सॉल्व करता है ये देखना काफ़ी थ्रिल भरा होता है दोस्तों। और जो इस फिल्म के एंड में आपको दिखाया जाता है, जो पर्दा उठता है कि कौन साइको रहता है, किसने क्यों मारा था इन बच्चियों को, वो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है दोस्तों। इस फिल्म को इंडिया का सबसे बेस्ट सस्पेंस थ्रिलर फिल्म कहा जाए तो गलत नहीं होगा दोस्तों। इस फिल्म को आप हिंदी में मैं हूँ दंडाधिकारी नाम से कई अनऑफिशियल चैनल पे देख सकते हैं। इसलिए दोस्तों जल्दी ही देख लीजिए, नहीं तो यूट्यूब से वो कभी भी हट सकते हैं, क्योंकि अनऑफिशियल डाले गए हैं दोस्तों। तो ये थे दोस्तों साउथ इंडियन के टॉप फाइव सस्पेंस थ्रिलर फिल्में। अगर आपको वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो वीडियो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप साउथ इंडियन मूवीज़ देखना पसंद करते हैं हिंदी में तो ये चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि इस चैनल पर उसी से रिलेटेड वीडियो डाली जाती हैं।
और इन फिल्मों के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं दोस्तों, तो लिंक पर क्लिक करके फिल्म का आनंद उठाइए।
धन्यवाद।